हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का डाउटनेट पर एंड सभी को वेरी वेरी गुड आफ्टनून सो आज हम लोग जो चाप्टर कर रहे हैं दाट इस हमारा एनिमल किंडम ठीक है और उसके बाद अगर हमारे पास समय रहात हम लोग प्लान किंडम कर देंगे क्योंकि I have classes भी ठीक है सो स्टार्ट करते हैं टाइम विस्ट किये बिना ओके जी चलो गुड आफ्टनून गुड आफ्टनून गुड आफ्टनून आगे सारे आ जो भाई जल्दी पढ़ा लिखाई करें टाइम से आजाए करो ठीक है अच्छे तरीके से अच्छे बच्छों की तरह अच्छे अच्छे लिखा है यह दिख रहा है ठीक है और कोई दिक्कत और परिशानी नहीं होगी अगर आप चाहें तो इसको हम थोड़ा सा और जूम कर सकते हैं अच्छे बच्छे पहली बड़ी क्लास में हैं उनको बता दे कि अपने नीट एक्जाम की जो हमारा होने वाला संडे को उसकी हम लोग थोड़ी बद प्रप्रेशन कर रहे हैं ठीक है हम लोगों ने कहते एक महीने में डिसाइड किया था कि जितनी चीज़े हो सकी उतनी ची पसंद के आसपर सीजे कवर करी है और इंपोर्टन इंपोर्टन उनिस को खतम भी किया है जैसे कि human physiology हो गया और उसके बाद क्या कहते हैं हमारा genetics वाला पार्ट हो गया और मैं सोच रहा हूं क्या कहते हैं कि आज आप लोगों को animal kingdom करवा जेता हूं उसके बाद क्या कहते हैं हम लोग कल का जो पूरा दिन होगा it will be dedicatedly given to plant physiology, plant physiology के जो भी questions बनते हैं उनके उपर क्या कहते हैं आप लोगों के साथ discussion कर लोगा ठीक है चलो, so start करते हैं और देर नहीं करते हैं बिल्कूल भी, biotech बेटा जी अच्छा सुनो ऐसा करता हूं फिर मैं पहले biotech करवा जेता उसके बाद मैं आप लोगों को plant physiology करवा दोंगो ठीक है, so कर लोग हम बाइटक कर लेंगे और उसके बाद हम लोग plant physiology कर लेंगे, ठीक है, okay, so पहला question आप लोगों के सामने यहां पर जो दे रखा है उसको please ध्यान से रीड करिए, in case of poriferans, the sponges seal is lined with flagellated cells, जिसको हम क्या कहत होते हैं, poriferous यह आप कहा सकते हैं हमारे जो sponges होते हैं, ठीक है, उनकी जो cavity होती है, body cavity, उसके उपर आप लोगों को flagellated cells देखने को मिलते हैं, and वो flagellated cells हमारे कौन से होते हैं, फटाक से आंसर बताना है, बिना लेट करे, ठीक है, चलो, जल्दी बताओ, क्या आंसर होगा, जो बच्चे 10th class में हैं, उनका यहाँ पर कोई रोल नहीं है, ठीक है, उनको क्या कहते हैं, मतलब, चीजे समझ में नहीं आएंगी, जो बच्चे 12th class में pass out हो चुके हैं, पास हो गए हैं, होंगे साल, उनके लिए नीट का crash course है, तो वो क्या कहते हैं, कर स होता है, ठीक है, चलो, फटा फट इसकांसर बताओ की, स्पॉंजो सील जो होता है मारा, यानि की पॉरी फेरस की जो कावटी होती है, उसमें कौन से cells प्रेजन्ट होते हैं, बताओ जी, पेपर आप लोगों का संडे को, आंसर पता होने चाहिए, इतने सारे मतलब इतनी ची अधरी जी हैं, पर एक यादव है, दोनों का अंसर सही है, ठीक है, क्योवानिट साइट से होते हैं, फ्लाजले रेट सेल्स हैं, जो स्पॉंजो सील में होते हैं, ठीक है, तो यहां पर आप पूरा का पूरा इसको रीड भी कर सकते हैं, जो ऑस्टिया होते हैं, वो छूट filtering flagellated cells, अब यहाँ पर एक बदी देखू, रीड करो, a quantum is inner cellular layer, जो consist करता है, of highly specialized flagellated cells, इसकों कहते हैं, the beating of their flagella creates water current, ठेक है, और उसकी help से ही, वो उस water current से, जो अपना खाना वाना होते हैं, वो भी पकड़ते हैं, और exchange वगरा करते हैं, तो यहाँ पर question जो पूछा गया है, इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो body having meshwork of cells, internal cavities, lined with food filtering, flagellated cells and indirect development, जिसमें देखने को मिलता है, कौन सा है, तो कौन सा ऐसा, यहाँ पर फाइला में है आपका, यह पौरिफेरा के जो cavity spongosil, उसमें कौन से cells होते हैं, अब उल्टा पूछ लिया है, कि food filtering, flagellated cells होते हैं हमारे, वो किसमें देखने को मिलते हैं, तो answer वोड़ भी पौरिफेरा, ठीक है, हाँ जी, बी option, सही है, सब कांज सही है, next question पर आते हैं, next question यहाँ पर हमारा, क्योंकि जादा धीरे धीरे निकरना, फास्ट फास्ट चीज़ा करनी है, इस question ने पूछा गया कि, which was the following statement about four, spongosil, leech, dolphin and penguin, एक बड़े फिर से देख लिजे, spongosil, leech, dolphin and penguin के regarding, कौन सा statement यहाँ पर हमारा correct है, penguin is homeothermic, okay, while the remaining three are poikilothermic, अच्छा, leech is fresh water form, while others are marine, spongosil has special collard cells, called quanozoids, not found in the remaining, that all three, sorry, all are bilateral symmetrical, ठीक है, अगर spongosil की बात करे, आने कि spongos की बात करे, तो spongos हमारे कैसे होते हैं, asymmetrical होते हैं, तो last all option गया, penguins homeothermic होते हैं, ठीक है, लेकिन dolphin जो है, वो भी mammal है, homeothermic है, अच्छा, ये वाल option भी गया, leech जो होता है, fresh water form होती है, while others are marine, ऐसा नहीं है, हमारे के कहते हैं, spongosilabhी कुछ fresh water में देखने को मिलते हैं, बचा है हमारे पास option number C, that is की spongosilabhी के अंदर, हम लोगों को special cells देखने को मिलते हैं, जो की बाकी cells, मतलब बाकी organisms के अंदर present नहीं होते हैं, ठीक है, हाँ जी, सही है, तो option number C, correct answer है, ठीक है, फैस क्या समझ नहीं आया, वो लिखो, ये मत बोलो की समझ नहीं आया, क्या समझ में नहीं आया, वो बताओ, ठीक है, तो साइकर हमारा पॉरी फैरा से बिलॉंग करता है, ठीक है, पॉरी फैरा के अंदर क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं, question number 2, एक बढ़ हम देख लेते हैं, पहले सको कर लेते हैं, फिर question number 2 पर आते हैं, multi cellular with gastro vascular system, multi cellular having tissue, पॉरी फैरास के अंदर tissue system नहीं होता है, okay, unicellular और acellular, unicellular नहीं होता है, multi cellular without any tissue organization, ठीक है, तो यह जो gastro vascular system है, आप लोगों का, यह हमारा पॉरी फैरास के अंदर नहीं होता है, यह present होता है किसमे, acylent rates में, तो यहाँ पर आप बताईए कि option कौन सा हमारा correct होगा, इन पॉरी फैरास या साइकान, हम लोगों को कौन सा feature देखने को मिल रहा है, unicellular वाला हटा सकते हो, multi cellular condition है, tissues नहीं बनते हैं, तो B और C भी हटा सकते हो, बचा A और D, तो A जो gastro-vascular cavity दिख रही है, cillent rates चनाइड़ोरिया में होती है, तो यहाँ पर हमारा answer क्या हो जाएगा, D हो जाएगा, एक बच्चे ने बोला कि भी है question number 2 समझ में नहीं आया, question number 2 में कुछ नहीं पूछा है, question number 2 में पूछा ता हम लोगों से कि, ऐसा कौन सा phylum है चारों में से, जिसके अंदर flagellated cells देखने को मिलते हैं, तो flagellated cells हम लोगों को देखने को मिलते हैं, पौटी फारा के अंदर, internal cavity में, ओके, चालो जी, next question यहाँ पर question number 5 जो है मारा, वो क्या पूछा गया है, यह देखिए, पूछा गया आप लोगों से, कि the canal system is characteristic feature of, canal system जो होता है, वो किसका characteristic feature है, तेक है, आप लोगों ने देखा था कि, आप लोगों ने पढ़ हो गया, अनिमल kingdom तो वहाँ पे अपने, मतलब हिंट दे सकता हूँ में, अभी तक हम लोग एक ही फाइलम की बात कर रहे हैं, तो उसी के अंदर देखने को मिलता है, तो अपने polyphirus जो होते हैं, उसके अंदर osteas होते हैं, बहुत सारे pores होते हैं, तो side से पानी अंदर आता है, pores के थूँ, osteas के थूँ, और उपर एक बड़ा pore होते हैं, जिसको हम कहते हैं, तो side से पानी अंदर आता है, और उपर से पानी बाहर निकलता है, तो एक कैनाल सिस्टम बनता है, जी हाँ बिल्कुल सही बात है, sponges के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है, चालो जी, आगे बढ़ते हैं, next question की तरफ, question number six, what is true about sponges without exception, ठीक है, sponges के लिए क्या statement correct है, without exception, they all are marine, they have flagellated collar cells, जिसको हम कौनोसाइट भी कहते हैं, they have missed skeletons consisting of spicules and sponges in fibers, ठीक है, they reproduce only asexually by budding, so कौन सी statement, सिर्फ एकदम मतलब सही है, without any exception, अब sponges की अगर आब बात करते हैं, तो sponges जो हैं मारा, वो fresh water भी होते हैं, और marine भी होते हैं, तो पहला वाला statement तो यहां से हम लोग हटा सकते हैं, ठीक है, they have flagellated collar cells, यह देखना पड़ेगा, they have mixed skeleton consisting of spicules and sponges in fibers, हाँ, इनके पास skeleton होता है, specules का और sponges in fibers का, लेकिन कुछ-कुछ में specules भी होते हैं, कुछ-कुछ में सिर्फ sponges in fibers भी होते हैं, ठीक है, they reproduce only asexually by budding, ठीक है, asexually by budding, बट fragmentation भी हम लोगों को sponges में देखने को मिलता है, अब हमारे जो समराट जी हैं, उन्होंने बोला है, option number C, बेटा, C में क्या है कि न देखो, specules भी प्रेजंट होते हैं, अलग से भी प्रेजंट होते हैं, specules, mix भी प्रेजंट होते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, कि आप लोगों को specules और sponges in fibers, साथ में देखने को मिल रहे हैं, exception हमेशा याद रखना, exception हमेशा characteristic feature का नहीं होता है, जैसे कि इनके पास क्या प्रेजंट है, collar cells और quinocytes, तो यानि कि यह characteristic feature है, यह हर sponge में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, चले जी, next question पर आते हैं, next question यहापे हमारा क्या है, यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया, यह simplest type of canal system, canal system वहरे syllabus में नहीं है, तो इसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है, यह काम का नहीं है, classification of peripheral यह भी एक में टुक जो, इस पर आते हैं, इस वाले question को करते हैं, यहाँ पर आप लोगों को बताना है, कि which of the following living organism, completely lack करता है, cell wall, कौन सा ऐसा organism है, जिसके अंदर cell wall जो होती है, absent होती है, cyanobacteria, c fan, ठीक है, saccharomyces, blue green algae, question हो सकता है, पढ़ने में मुश्किल लगे, लेकिन question है, असान, पूछा गया है, simply कि कि किसके अंदर cell wall, absent है, या वो lack कर रहा है, cyanobacteria, procarriage के अंदर cell wall देखने को मिलती है, saccharomyces, जो है हमारा, yeast है, ठीक है, fungi में आता है, fungi के पास भी kytin की cell wall होती है, blue green algae, को cyanobacteria ही कहते हैं, तो दोनों सेम चीज है, ठीक है, इसमें भी cell wall होगी, बचा क्या हमारा, नेक्स कोशन पर आते हैं, नेक्स कोशन यहाँ पर हमारा कौन सा है, वो देख लेते हैं, फटाफट, कोशन नमबर 10 के अंदर हम लोगों से पूछा गया, select the taggation mentioned, that represents both marine and fresh water species, आप लोगों को वो कह सकते हैं, बसे एक लिए आप group select करना है, यह आप कह सकते हैं, फाइलम select करना है, जिसके अंदर आप लोगों की दोनो, marine and fresh water species देखने को मिले, यह कोशन थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि जब हम चीजे पढ़ते हैं, तो यह जो feature होता है, कि हाँ organism marine है, और fresh water दोनो है, तो यह feature हम के उसके उपर हम थोड़ा कम गौर करते हैं, तो इसको आप लोगों को मैं एक बढ़ी बता देता हूँ, यहाँ पे इसका पहले description देख लेते हैं, क्योंकि इस question का अंसर हो सकता है, आप लोगों को नहीं पता हो, हलाकि अगर पता है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं बता कर नहीं पता है, तो एक बढ़ी discuss कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए, नाइडेरियन मेंबर्स जो होते हैं, और फाउंड इन बोथ fresh water and marine environment, ठीक है, वाइल मेंबर्स आफ टीनो फोरा, और सिफैलो कॉड़ डेटा, इक कानो डेटा जो होते हैं, इसक्लिसिवली मराइन होते हैं, तो यह एक यहाँ पे सीखने वाली बात है, कि जो हमारे इस टीनो फोराज हैं, हना, जो यहाँ पे जिसमें अपना कॉम्पलेट्स वगरा आती है, टीनो फोराज हो गए हमारे, सिखेलो कॉड़ेट्स हो गए, इकानो डेट्स हो गए हमारे, यह सारे के सारे किस में आते हैं, सिर्फ मराइन में आते हैं, पॉरी फैरस के अंदर भी आप लोगों को मराइन और फ्रेश वटर दोनों कंडिशन देखने को मिलती हैं, ओके, इस कोशन में हमारा आंसर क्या होता है, इस कोशन में हमारा आंसर होता है, नाइड एरिया हो जाता है, या सीलेंट रेट्स हो जाता है, त्योंकि नाइड एरिया को ही हम सीलेंट रेट्स भी बोलते हैं, ओके, सो स्पॉंजिस, अर्थवर्म, कॉक्रोज, हाइडरा, बताएजी, कौन सा ऐसा एनिमल है, जहां पे आप लोगों को क्या देखने को मिलता है, बेसिकली नेटवर्क आफ नर्फ फाइबर देखने को मिलता है, नर्फ सेल्स होते हैं, उसका नेटवर्क होता है, बट ब्रेन नह होता है, वो कुछ उसके नियूरंस के गुरूप होते हैं, तो वो रिप्रेजेंट करते हैं पर इनको, स्पॉंजिस के अंदर तो होता ही नहीं है, नेक्स यहां पर हमारा कोशन क्या पूछा गया है, फटा फट, ठीक है, हाइडरा का जो वेस्ट मेटिरिल होता है, ठीक है, माँट अन माऊट, बयडीक woll, माँट अन बयडीक stip那个's, साभी के वेस्ट मेटिरिल होता है, पुछा पूचा गया कि गोता है, पर लोग को पता है, कि हेंदर सिर्फ एक ही मतलब माँट होता है, माईब ओपनिंग होती है, वहीं से घ्रिक है, तो मायट हमारा इंजेश्चन भ में सोड़े से दिक्कत है रही बात N2 waste की तो N2 waste का removal या nitrogenous waste का removal body wall से होता है so option number 3 यहां पर हमारा correct choice हो जाएगा next question पर आते हैं चालो जी यह बताइए most appropriate term to describe the life cycle of obelia neotenny metagenesis metamorphosis or all of these ते के कोशन भी आप लोगों के NCRT में दे रखा है it is easy हां जी इस question में भी आप लोगों को कोई परिशानी होनी चाहिए नहीं क्योंकि आप लोगों को पता है समय में एक चीज़ पढ़ते हैं कि dash produces poly produces medusor is sexually and medusor produces poly is sexually तो alternation of generation देखने को मिलता है and alternation of generation को क्या कहते हैं अरे तुम डी क्यों बोल रहे हो metamorphosis थोड़ी नहीं होता यार क्या कर रहे हो कि अपना अबीलिया के अंदर metamorphosis कब से होने लग गया यह यह मुझे जानना है इसके लिए कोई explanation अगर आप लोगों के पास है तो प्लीज जो लेट मी नो कि क्या explanation है आपका और sexual face देखने को मिलता है जिसकों कहते हैं polyp or medusa so i don't know यहां पर हमारे option number b को किसी ने select क्यों नहीं करा है ठीक है एक बर इसका explanation भी देख लीजिए कि क्या इसका explanation होगा यहां पर देख सकते हैं यह देखो true alternation of generation is occur करता है between haploid gametophyte and diploid sporophyte in obilia a sexual polyp जो होता है face is alternate with sexual medusa at force and this type of life cycle is called metagenesis तो दो फेस देखने को मिलते हैं एक तो अपना polyp होता है और एक medusa होता है ठीक है इनकी बीरे बारे में और भी चीज़े होती है मतलब से साइल होता है मतलब attached रहता है यह मूव नहीं करता और एक swim करता है move करता है तो वो सारे features भी देख लेना ओके metagenesis यहां पर हमारा correct choice था नेट नियो टैनी जो नियो टैनी क्या होता है इस अलसो कॉल्ड जुवनिलेशन इस वन अप दा टू वे बाइच pseudomorphism के नराइज यह कभी आप लोगों से पूछा नहीं जाएगा यह भी नहीं पूछा जाएगा मॉटम और फासिस हम लोगों को देखने को मिलता है किसमें फ्रॉग वग्रा में सो इस बाइलोजिकल प्रसर्स बाइविच अनिमल फिजिकली डवलप करता है आफ्टर बर्थ और नौचिंग इन्वालविंग अ कॉंस्पिक्वेस एंड रिलेटिवली अबरप चेंज इन अनिमल बॉडी स्टक्चर थू सैल ग्रोथ एंड डिफ्रेंशेशन इग्जाम्पल इन सम इंसेक्स में देखने को मिलता है मॉलस्कास में भी देखने को मिलता है ठीक है और हाँ अपना जो फ्रॉग होता है उसमें भी देखने को मिलता है ठीक है तो इस कोशन का आंसर बेटा मैंने बताया ना मैटाजनिस इस वाले कोशन का आंसर क्या होगा मैटाजनिस होगा ऑप्शन नंबर बी alternation of generation यह आप लोगों की NCRT में भी mentioned है ठीक है next question पर आते हैं next question यहाप हम लोगों से क्या पूचा गया है यह देख लेते है special cells जो हम लोगों को sealant rates में देखने को मिलते हैं ठीक है polymorphism, nematocytes, flame cells या hermaphroditism special characteristic cells जो हम लोगों को या special character जो हम लोगों को sealant rates में देखने को मिलता है, जल्दी बताएं, क्या होगा क्या सकांसर आया है हमारे पास ओके, ठीक है, रिया का सही है, nematocytes जो होते है हमारे ठीक है, वो special cells होते हैं, जो हम लोगों को देखने को मिलते हैं in sealant rates, ठीक है, तो यह स्कूम stinging cells भी कहते हैं, needoblast भी कहते हैं, और इसके अंदर toxin होता है, neurotoxin होता है इसकी health से वो अपने prey को catch करते हैं, hydra के tentacles से भी हम लोगों को nematocytes बगरा देखने को मिलते हैं, ठीक है, चलो जी आगे चलते है, next question की तरफ, अच्छा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, cells का काम क्या है, the most characteristic feature of sealant rates in presence of nematocytes or stinging cells क्या होता है mainly concerned with food capture, defense and attachment, तो इन सारी चीजों के अंदर यह काम करते हैं, ठीक है, कोई question करें तो Hello Sir, Google तो कोई question search करते हैं, तो doubtnet app तो show ही नहीं होता, बेटा आप रीत ऐसा कर सकते हो ना, doubtnet की गूगल पर क्यों search करना है, doubtnet की app आप खोलिए, ठीक है, उसके अंदर camera का option दे रखा है, आपको जो भी question है, उसकी photo क्या कहते हैं, click करिए, वो कर दो, जब हम लोगों ने already क्या कहते हैं, मतलब अपने ही app में feature दे रहा है, तो Google पर search करने की ज़रती क्या है, तो मतलब I guess, यह best है जो आप लोग कर सकते हैं, मतलब usually, मतलब ऐसा नहीं की students के लिए, मतलब हम लोग देखने हैं, कि हम लोग को कहते हैं, कोई teacher वगरा भी होता है, उसको भी कोई परिशानी हो इसके अंदर nerve होती है, लेकिन brain वगरा नहीं होता है, ठीक है, sorry, nerve cells वगरा होता है, लेकिन brain वगरा नर्वस नहीं होती है, तो हमारा sealant rates, यह कह सकते है, nideria, और nideria से सिर्फ एक animal belong करता है, that is hydra, ठीक है, तो आते हैं इधर की तरफ, इस question पर, चालो जी, next question यहाँ पर हमार और sponges और starfish, so budding commonly किसमें देखने को मिलती है, हम लोगों को, tape bomb, sexual reproduction वगरा भी शो करता है, ठीक है, starfish भी शो करती है, starfish regeneration शो करती है, so अब हमारे पास सिर्फ दो options है, जल्दी सांसर बताईए, और फिर हम लोग आगे चलते हैं, चालो, फटाफट, budding is normal mode of asexual reproduction in, किसके अंदर हम लोगों को budding देखने को मिलती है, अच्छा, इस class को, अगर मैं 12 बज़े करवा लूँ, ठीक है, for the time being, क्योंकि, basically, देखो, ऐसा करना है कि, मैं को क्या है कि, एक बज़े के बाद मैं थोड़ा busy हो जाता हूँ, ठीक है, तो मैं क्लास होती है, तो फिर मैं को बीच में ब्रेक चाहिए होता है, तो फिर काम नहीं हो पाता है, ठीक है, तो अगर 12 बज़े क्लास कर दें, तो वो, I guess, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है, तो कल मैं क्लास 12 बज़े लगवा लूँगा, हाना, ओके, मैं को थोड़ा ब्रीधिं जो है, या सिलेंटरेट जो है, उनका क्लासिफिकेशन दे रखा है, हाइडरो, जो या सकाइफो जो एंधो जो ये चीज़े पहले डीटेल में आती थी, अब नहीं आती है, आप कोशन भी देख सकते हैं, कितना पुराना है, हाइडरा का क्लासिफिकेशन वगरा पहले पू सकता हूँ, एनिमल किंडम में एक चीज के उपर प्लीज नजर मार लेना, इंपोर्टेंट है, वो क्या है कि अगर आप एंटिया टिक होल के देखते हैं, तो अगर आप एक्जामपल्स देखेंगे, तो एक्जामपल्स में, मतलब बेसिकली जो अपना वो है, मतलब जो नेम्स भी दे रखें हैं, तो आइल सजेस्ट क्या कहते हैं, कि आप जो कॉमन नेम्स है ना, उसको एक बरी अच्छे तरीके से लिख लेना, एक तरफ साइंटिफिक नेम्स लिख लिजे, एक तरफ कॉमन नेम्स लिख लिजे, क्योंकि ये टेंड देखा है, मैंने कभी- काफी रेर हो चुका है, जैसे की वाला कोशन भी देखोगे, तो औरगन पाइप कोरल जो होता है, किसका नाम है, ट्यूबी फोरा का नाम है, तो ये 1988 का कोशन है, ये थोड़ा सा मतलब क्या कहते हैं, रेर हो चुका है, बट क्या कहते हैं, आप लोगों को एक बरी रीड कर दो तो मतलब मेरे खायल से ठीक रहेगा, और specifically last में जहां पे हम लोग मामाल सवाला पार्ट पड़ते हैं, तो पीजन को क्या कहते हैं, सब का लिख र geographic है,phin का क्या नाम है, सब के जो scientific name से हैं, वो mention कर रक हैं, ठीक है, थेक एंको आप लोग प्लिज उसका क्या कहते हैं, ध्यान रखना, चलो, next question, next उस पर चलते हैं, Tino for A seasoned phylum पर आते हैं, अब Vergleich से क्या पूछा गया है कि और hydra and star face by radial symmetry ठीक है यानि कि आप उसको बीच में से cut कर सकते हैं ठीक है अपना आराम से किसी भी उसमें यानि कि उसको cut करेंगे तो कितनी भी axis से equal house में divide हो जाएगा वो तो by radial symmetry and lack of needle blast ठीक है हमारा जो hydra होता है उस वो भी by radial symmetry show करता है बट बट वहाँ पर needle blast present होते हैं needle blast absent होते हैं किसमें टीनो फोरा में और वो शो करता है by radial symmetry अब आप सोचेंगे कि भाईया इसके अलावा इसका कोई और अंसर क्यों नहीं हो सकता क्योंकि इसके आगे आता है प्लैटी हेलमेंटीज प्लैटी हेलमेंटीज शो करते है bilateral symmetry उसके बाद फिर s केलमेंटीज आता है वो भी कैसा शो करता है bilateral symmetry ही शो करता है ओके सो टीनो प्लैना और यह हमारे बिलाउंग करते है टीनो फोरा से तो यह हमारे यहां पर correct choice होगा चालो जी सो next question पर आते है question number 21 यहां पर हम लोग उसे क्या पूछा गया है देख लो ध करना है अब एक बर इसको देख लेते हैं सबसे पहले अडल्ट शो होते हैं वो शो करते हैं radial symmetry और लार्वा जो होते हैं शो करते हैं bilateral symmetry जब भी मैं यह point पढ़ता हूं हमेशा मेरे को यह याद आता है कि it is the characteristic feature of हाँ एक आयनोडर्म्स एकाइनोडर्म्स इसमें से कौन सा है यह हमार जो एस्टेरियस है यह एकाइनोडर्म्स है यानि की B के साथ मेरा कौन सा आ रहा है B के साथ first मेरे को यहाँ पर दिख रहा है इस्टेरियस ठीक है बायो लूमिनेंस चो होती है हमारी it is property of टीनोफोरा त हाँ तो बायो लूमिनेंस तो हमारी it is property of हमारा किसका टीनोफोरा ठीक है तो इस चीज का भी कहते हैं आप लोगों को ध्यान रखना है तो डी के साथ हमारे थर्ड आ गया अच्छा डी के साथ थर्ड दे रहा है यहाँ पर और बी के साथ first भी यहाँ पर दे रहा है option number A में अब बुक लंग्स हमारे किसमें प्रजेंट होते हैं तो बुक लंग्स होते हैं हमारे scorpion में and gregarious यानि कि जो pest eater होता है gregarious और पॉलिफेगस यानि कि multiple के करते हैं पेस्ट को खाता है तो वो को अंसा होता है locust आप लोगोंने बहुत टाइम पहले मेरे खाल से एक दर साल प प्रण को destroy करता है gregarious यानि कि groups में usually यह रहते हैं हाना सो अब देखो उसका c क्यों बोल रहे हो कि कैसे होगा मैंने बोला कि बी के साथ first बी के साथ first इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है अच्छा फिर मैंने बोला by luminance यानि कि d के साथ टीनो प्लैना यानि कि टीनो फोरा के अंदर by luminance देखने को मिलता है तो डी के साथ third option नमबर ए है तो c क्यों बोल रहे हो क्या दिक्कत आगी बताओ किस वज़े से आप सी बोल रहे हैं यह हमको जानना है क्या reason है सी बोलने का जब मैंने बोला कि भाया यह वाला जो है एक कायनो डर्म मेटा का feature है और स्टेरियस हमारे कायनो डर्म है फिर मैंना आप लोगों को बोला कि by luminance हम लोगों को देखने को मिलता टीनो प्लैना के अंदर तो d के साथ थड़ी यह दे रखाए तो थोड़ा सा आखे खोल के दिल खोल करके मतलब चीज़े देखिए ताकि कि आप लोग सही अंसर यहां पर माक कर सकें अगर यहीं पर सही अंसर नहीं बताएंगे तो फिर एक्जाम में तो और बुरी हालत हो जाएगी हाना चालो हां तो scorpion have book lungs so c के साथ second दे रखा है c के साथ second यहाँ पर दे रखा है यह देखो और अब c कह रहे हो तो c के साथ third तो यह हो जाएगा ना यहां पर तो C के साथ थर्ड दे रहा है, बुक लंग्स के साथ टीनो प्लाना दे रहा है, तो option number C तो वैसे भी नहीं हो सकता, scorpion's have book lungs, second, C के साथ second, ठीक है, C के साथ second, दे रहा है, option number यह में ही दे रहा है, next question यहां पर bilateral symmetrical and acylomate animals चो होते हैं, are exemplified by platyhelminthes, escalminthes, anelida, यह टी equal halves में divide हो सकती है, तो किसमें देखने को मिलता है, bilateral symmetrical organisms, बताएजी, अगर आप, अच्छा, बच्चों ने बोला, option number A, तो escalminthes भी तो हमारे क्या कहते हैं, bilateral symmetrical है, escalminthes नहीं है क्या bilateral symmetrical, escalminthes भी तो हमारे bilateral symmetrical organs है, तो वो क्यों नहीं हो सकता है, यह बताएज, अब इसका व्या आंसर हमारे पास C आया, anelida, क्या होगे बताएज, फियोना, सबका आंसर, option number C देना है आपको, सबका आंसर, थोड़ा तो मतलब लिहास करिए, थोड़ा तो मतलब वो करिए, anelida हमारे bilateral symmetrical होता है, लेकिन anelida हमारे triploblastic होता है, तीन germ layers देखने को मिलती है, उसके अंदर, सबका देखने को मिलती है, यहां पर से दूसरी बात क्या है कि दिपलो ब्लास्टिक भी होता है, उससे दूसरी बात क्या है, बात क्या है कि वहां पर bilateral नहीं है, वहां कि radial symmetry देखने को मिलती है, तो चीज़ों को थोड़ा देख करके समझ के करिए, हाना, next question पर आते हैं, next question यहां पर हमारा क्या planaria process करता है, high capacity of metamorphosis, regeneration, alternation of generation या biluminance, so planaria के अंदर हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, नहीं यादा जी आपका सही है, मैंने फियोना का बोला है, मतब फियोना जो बच्चा है, उसका गलत था, उसका option number C नहीं था, उसने option number C बोला था, A correct था हमारा, ठीक है, इसमें बोला गया B, बहुत-बहुत शुकरिया, यह कांसर सही है, क्योंकि यह असान कोशन था, ठीक है, असान में तो सभी सही कर देते हैं, असान में तो दिक्कत ही क्या है, चालो, one example of animal having a single opening to outside, that serve as both mouth as well as anus, so, ऐसा कौन सा हमारा organism है, जिसके इना single opening होती है, and it serves as mouth as well as anus, so, octopus, hysteria, ascadia, या faciola, ठीक है, octopus, mollusca से बिलॉंग करता है, hysteria, यानि कि हमारा echinodrome, और ascadia, अपना, I guess, उसमें होगा नहीं, ascadia, ascariasis, ascalmentis, ठीक है, and faciola, यानि कि अपना वो liver fluke जो है, ठीक है, यह बताना है, इसमें बच्चों ने क्या बोला है, D, अगर हम बात करें, अभी एक बच्चे ने बोला, इसके लिए क्या बोला था, इस वाले कोशन का क्या आ रहा है, इस वाले कोशन का बताओ, इसका क्या आंसर दे रहे हो, इस वाले question का answer क्या दिया है DDI BDI मैंको लग मैंने ध्यान ने दिया कि पहले वाले का comment आया खाव हो कि इस किसका है अगर इस वाले question का answer आप लोगों ने DDI तो ठीक है अगर BDI तो incorrect है क्योंकि Echinoderms के उपर एक ventral opening होती है और एक dorsal opening होती है दोनों तरफ होती है, उपर की तरफ भी होती है, नीचे की तरफ भी होती है, ठीक है, चालो जी, बहुत खूब, next question पर आते हैं, next question, which are the following kind of animals are triploblastic, इसमें से कौन सा हमारा animal, जो है triploblastic है, flatworms हो गया, sponges हो गया, tinoforce हो गया और corals हो गया, चालो बताओ, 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 ठीक है, क्या अंसर है हमारे पास, option number A, हाँ, ठीक है, triploblastic हमारा flatworms यानि की platy helminthes होते है, sponges, कोई sealum नहीं है, and अपने हमारे टिशू भी नहीं बनता, tinoforas और corals, यानि corals हमारे बिलॉंग करते हैं, कि से net area से, यानि की sealant traits, यह दोना हमारे diploblastic होते हैं, ओके, next question, question number 26, during life cycle, facility haptica जो होता है, यानि की liver fluke, infect करता है, intermediate host and primary host, add the falling larval stages, यह question भी आप लोगों से पूछा नहीं जाएगा, क्योंकि liver fluke की life cycle exam में अब नहीं आती है, ठीक है, पहले आते थी, बट अब नहीं आती है, तो यह आप लोगों से पूछा जाएगा नहीं, चालो जी, इधर आते हैं, अपने इस वाले question पे, अच्छा एक चीज़ यहाँ पे देख लो, इसकी life cycle तो नहीं आती है, बट आप लोगों से कभी-कभी, क्योंकि नहीं लिवर fluke का जिक्र किया गया है, अन्शाइब मेरे को याद आ रहे हैं कि NCRT के अंदर किसी point पे, इस डाइजनरिक यानि कि दो होस्ट होते हैं, ठेक है, और दो होस्ट के अंदर अपनी life cycle complete करता है, primary host कौन सा होता है, इसका sheep होता है, ठेक है, and secondary जो होता है, हमारा वो कौन सा होता है, snail होता है, ठेक है, तो इसके कौन-कौन से host है, एक snail है, और एक sheep है, तो अगर आप लोग नोट कर रहे हैं, तो side में mention कर देना, side में लिख देना, ठेक है, कि answer क्या है, हमारा sheep और snail, इसके दो host होता है, sheep और snail, चलिए, which are the falling, जो है, belongs to platyhelminthes, so skeuostoma, and trypanosoma, plasmodium, vocaria, ये belong करता है, वो केरिया हमारा किस से, ascalminthes से, nematodes से, plasmodium, belong करता है, किस से हमारा plasmodium, protozoan से and skeuostoma, जो होता है, ये भी हमारा, दूसरे phylum से belong करता है, बचा trypanosoma, ठीक है, sorry, skeuostoma हमारा से belong करता है, trypanosoma, गेंबेसी, ये भी protozoans में आता है, तो skeuostoma हमारा यहाँ पे किस में आता है, क्या कहते है, platyhelminthes में, तब ही मैं आप लोगों को बार-बारी कहा रहा हूं कि you should जो भी है सार एक्जांपल, you should read all the examples, जो भी पॉसिबली बनते हैं, ठीक है, skeuostoma हमारा बिलॉंग करता है, किस से अपने platyhelminthes से, इसको blood liver flu कहते हैं, तो हमारा उससे बिलॉंग करता है, ठीक है, trypanosoma, गेंबेसी, जो sleeping sickness cost करता है, वो protozoans में आता है, और से प्लाजमोडिय next question is, what is true about tinea sagniata, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को tinea sagniata की regarding कुछ statement दे रखी है, यह वाला question भी नहीं आएगा, ठीक है, हम लोगों को चीज़े आनी है, उसके बने बात करनी है, यह भी आप लोगों से नहीं पूस्चा जाएगा, एक मिनुट को, क्योंकि आजकल इतन के अंदर हम लोगों को special cells देखने को मिलते हैं, excretion के लिए, वो जो special cells होते हैं, उनका क्या नाम होता है, बताओ, platyhelminthes के अंदर हम लोगों को special cells देखने को मिलते हैं, for excretion, those special cells are called, what, flame cells, ठीक है, and proton ephiridia, malpigean tubules, या green glands, green glands, हमारे इसमें नहीं होते हैं, अभी पहले D अभी change हो गया है, हाँ, flame cells जो होते हैं, they are meant for excretion, ठीक है, green glands हमारे होते हैं, किसमें crustaceans में, सो वहाँ पे excretion का काम करते हैं, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं, excretory structures जो होते हैं, flatworms के are flame cells, ठीक है, और क्या करते हैं, longitudinal and यह तो छोड़ दो, cross connecting करते हो, छोड़ दो, कोई बात नहीं, important चीज, main excretory products कौन कौन से, ammonia and fatty acids है, ओके, next question यह bladder warm वगर हटाते हैं, यह हम लोगों सब की बारी पूछा नहीं जाता है, ओके, यहाँ पर आते हैं, एक बारी देख लेते हैं, ठीक है, which of the falling animals जो है हमारा, is bilateral symmetrical and triploblastic, इसमें से कौन सा ऐसा animal है, जो bilateral symmetrical or triploblastic है so, sealantrates, escalonates, stenophores, और sponges, जल्दी बताएंगे, कौन सा animal हमारा bilateral symmetrical है, proton, बेटा, देखो, proton nephredia, जो होते हैं हमारे, ठीक है, वो मतलब, कह सकते हैं कि low developed अपने वो है, nephredia है, ठीक है, so, but flame cells को हम लोग जादा वो देते हैं, points देते हैं, जल्दी, हाँ ठीक है, escalonates, हमारे bilateral symmetrical ह होते हैं, triple blastik भी होते हैं, होते हैं तो platyhelminthes भी है, लेकिन platyhelminthes का option दे नहीं रखा है, so, option number B is the correct answer, ठीक है, ascariasis, इस characterized by, तो ascariasis का क्या feature है, presence of true selum, but presence of metamerism, presence of neither true selum, nor metamerism, presence of true selum, ठीक है, but absence of metamerism, presence of true selum, presence of true selum, and metamerism, so, बताएज़ जी, absence of true selum है, हाँ, ठीक है, बताओ, क्या correct feature होगा, escalonates का, escalonates जो होते हैं, हमारे, उसको हम कहते हैं, pseudo selumates, pseudo यानि की false selum, तो यहाँ पे true selum तो होता नहीं है, false selum होता है, ठीक है, तो option हमारा कौन-कौन सा element हो गया, अच्छा, यह दोना options तो element हो गया, क्योंकि यहाँ पे presence of neither true selum nor metamorism, metamorism क्या होता है, जहाँ पे body internal compartments में divided होती है, ठीक है, in case of ascaresis या escalonates, हम लोगों को metamorism देखने को नहीं मिलता, वो देखने को मिलता है, एनलीडा में, so यहाँ पे option number B हमारा, it is the correct choice, next question यहाँ पे हम लोगों से क्या पूचा गया है, चली जी फटा-फट आते हैं, अगले सवाल पे, ठीक है, so इस question में पूचा गया, but it is common between ascaris lumbricoids and anaphylis stephency, so hibernation, metamorism, anaerobic respiration और sexual dyemorphism, so ascaris lumbricoids और anaphylis stephency में क्या common होता है, ठीक है, मतलब हारा, mosquito basically, I know, is cancer, आप लोगों को नहीं आता होगा, but ascaris lumbricoids के अंदर क्या कहते हैं, हम लोगों sexual dyemorphism देखने को मिलता है, males होते हैं, छोटे होते हैं, females होते हैं, बड़ी होती है, यानि कि आप देख करके differentiate कर सकते हैं between males and females, ठीक है, so इस case में आप लोगों को sexual dyemorphism देखने को मिलेगा, एक बच्चे ने बोला है क्या, metamorism, बिटा, metamorism तो ascaris में होता ही नहीं है, तो body जो है, segments में divided तो होती है, ठीक है, वहाँ पर भी आप लोगों को segmentation देखने को मिलता है, ओके, चालो जी, आगे चलते हैं, क्या नाम है, यह नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, जो जो topic important है, question important है, उसी के उपर काम करते हैं, यह वाला question देख लो, अच्छा है question, इसमें मैजदो कॉलम दे रख है, metamorism किसमें देखने को मिलता है, canal system किसमें देखने को मिलता है, comb plates किसमें देखने को मिलती है, and needle blast किस में देखने को मिलते हैं, so, ऐसे question, animal kingdom के अंदर आप लोगों को काफी commonly देखने को मिलेंगे, थाना, so, आप लोगों को हर एक फाइलम का feature याद होना चाहिए, और इसके characteristic points पता होना चाहिए, क्योंकि यह काफी common है, तो, metamorism and canal system complex or needle blast, so, metamorism किसमें देखने को मिलता है, हम leaders में, canal system हमारा होता है, polyphera में, so, A के साथ 3rd, B के साथ 4th, A के साथ 3rd, B के साथ 4th, हम लोगों को B और C में दे रखा है, complex हम लोगों को देखने को मिलता है, किसमें, T no for a, केंदा हैंने कि C के साथ 2nd, ठीक है, so, A के साथ 3rd, B के साथ 4th, and C के साथ 2nd, यहाँ पर दे रखा है, और needle blast हम लोगों को देखने को मिलता है, sealant rates में, so, option number C, यहाँ पर हमारा, correct choice है, okay, कोई दिक्कत तो नहीं, next पर चले, हाँ, C सही है हमारा, next question यहाँ पर हमारा क्या है, okay, एक मिट्र को, हाँ, next question पर आते हैं, next question यहाँ पर हम लोगों से क्या पूचा गया है, ठीक है, which are the falling options, thus correctly represent, correctly represent, characteristic feature of phylum annelida, triploblastic, unsegmented, unsegmented वाला तुम हटाई देता हूँ, bodding के segmented होती है, triploblastic, segmented and bilateral symmetrical, triploblastic, flattened body, flattened body नहीं होती है, triploblastic, mostry marine and radially symmetrical, यह भी radially symmetrical भी नहीं होता है, ठीक है, so I guess, साफ साफ आंसर आप लोगों को दिख रहा है, हाँ, बहुत बढ़ी हाँ, option number B जो है, that is the correct choice, बिल्कुल साहिए, बढ़ी है, 41 पर आते हैं, यहाँ पर हम लोगों से क्या पूचा है, which are the falling animals में true serum देखने को मिलती है, with bilateral symmetrical, bilateral symmetrical and true serum, adult econoderms, econoderms की अगर हम बात करें, तो econoderms के जो adults होते हैं, वो radial symmetrical होते हैं, आयां जो larvae होते हैं, वो bilateral symmetrical होते हैं, तो यह options तो यहाँ से गया, एसकेल मेंथीज हमारा bilateral symmetrical होता है, लेकिन वहाँ पे हम लोगों को pseudo-silom condition देखने को मिलती है, प्लैटी हल मेंथीज में सीलोम ही नहीं होता, बचा क्या, एनलीड बचा, ओके, next question पे आते हैं, ठीक है, question number 24, or 42, sorry, ferritima and its close relative derive करते हैं, नरिश्मेंट किस से, option number A, sugarcane, decaying fallen leaves and soil organic matter, ferritima, posthuma, अगर आप लोगों को नहीं पता है, तो ferritima, posthuma is common name of earthworm, ठीक है, ferritima, posthuma जो होता है, वो earthworm का common name है, and earthworm आपको पता है, कि वो dead or decaying organic matter के उपर feed करता है, पतियां अगरा खाता है, ठीक है, जो सड़ा गला चीजे होती है, उनके उपर वो feed करता है, okay, so, यहाँ पर दे रहा है, decaying fallen leaves and soil का organic matter, so, और पर से यहाँ पर insect को नहीं खाता है, वो small piece of fresh leaves को नहीं खाता है, decaying leaves को वो खाता है, okay, next question यहाँ पर दे रहा है, one very special feature of, feature in earthworm, ferritima is, ठीक है, क्या special feature है, अच्छा, अब देखो, देखकते कहाँ पर आती है, अब की बारी हमारा जो syllabus आया है, class 11th का, ठीक है, क्योंकि यह जो part है ना, ठीक है, कहीं ना कहीं, यह जो ferritima के बारे में special features पूचे है, टिफलो, सोल, एन यह S-shape, सीटे, यह सारी चीज़े, तो यह animal kingdom में हम लोगों को पढ़ा ही नहीं गई है, ठीक है, यह चीज़ हम लोगों को पढ़ा ही गई है, किसके अंदर, structural organization in animals, तो हम लोग cockroach की, earthworm की और frog की अनॉटमी पढ़ते हैं हमापे, और morphology पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन अपकी बारी ऐसा है, कि जो हमारा syllabus है, वो deducted है, अगर कोई बच्चा आये था, या उसमें पढ़ी है 11, या अपकी बारी भी किया, पिछले 2 साल से syllabus deducted हो रहा है, तो बहाँ पर उन्हें अर्थम कोड़ाई दिया है, कौकरच कोड़ाई दिया है, लेकिन नीट में कोशन आता है उसका, ठीक है, और नीट वालों ने बोला भी नहीं है, कि हाँ ऐसा कुछ बोला नहीं गया है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें, तो देख लेते एक बारी, क्या पूछाए कि special feature, टिफलो सोल ग्रेटली इंक्रीज करता है, इफेक्टिफ अब्सॉर्प्शन एरिया औफ डाइजस्टेट फूड, the S-shaped seat, embedded होता है, किसके अंदर, integument के अंदर, are defensive weapons used against enemy, seat जो होते है, वो S-shaped के होते हैं, बट यह उसको locomotion में help करते हैं, चलने में help करते हैं, it has a longitudinal dorsal tubular heart, ठेक है, तो tubular heart नहीं है, लंबा नहीं है, ठेक है, fertilization of X occur inside the body, हाँ वैसे दो देखो, X-cuff नहीं, X-cuff fertilization, ककून के अंदर होता है, बॉडी के अंदर नहीं होता है, तो जो अर्थों में फर्टिलाजेशन उसका कैसा है, एक्स्टरनल है, ठीक है बेटा, तो इसमें पुछा गया है कि स्पेशल फीचर, जो टिफलो सोल, जो स्मॉल इंटरस्टाइन होती है, उसके अंदर एक फोल्ड बनता है, जिसकों कहते हैं टिफलो सोल, एंड़ फोल्ड इंक्रीस करता है, क्या इस सर्फेस एरिया फॉर डिजेशन, ठीक है, तो यह जो बेटा भी नहीं होगा, भी ना होने का रिया चौदरी जी एक रीजन है, यह सही बात लिखी है, कि उसकी बाड़ी के अंदर S शेप सीटे होते हैं, वो एंबेड़िट भी होते हैं, किसके अंदर, एंटेग्यमेंट के अंदर, यहां तक बात ठीक लिखी है, लेकिन यह आगे लिखा है क्या, डिफेंसिव आते हैं हम लोग, यहां पर हम लोगों से पूछाएं कि इन लाइब अर्थ फर्म, इस प्रिकल्ड वेद अ नीडल, ऑन इट्स आउटर सर्फेस, विदाउट डैमेजिंग इट्स गर्ट, दा फ्लूइड दा कम्स आउट, यह भी रहन दो, ठीक है, रहन दो, इसकी भी नहीं है, ठीक है, यहां पर आते हैं, विजद फॉलिंग इस नॉट करेक्टर स्टिक आफ एन लीडा, एन लीडा का कौन सा करेक्टर स्टिक फीचर यहां पर नहीं है, क्लोस्ट, सर्कुलेटर सिस्टम, सेग्मेंटेशन, सुडोसीलोम, या वेंट्रल, नर्व, कॉर्ड, विजध फॉलिंग इस नॉट करेक्टर स्टिक फीचर उफ एन लीडा, एन लीडा में क्या देखने को नहीं मिलता, चलो बताएजी एन लीडा में क्या देखने को नहीं मिलता है, हाँ जी, option number C हाँ उसके अंदर true celom देखने को मिलती है false celom देखने को नहीं मिलती है 44 पर आते हैं यहाँ पर हम लोगों से बोला गया कि earth form जो होता है have no skeleton but during burrowing the anterior end becomes turged and act करता है as hydraulic skeleton it is due to a celomic fluid blood gut peristylisis यह भी नहीं आएगा अब की बारी नहीं पूछना बंद कर दिया नहीं सब ठीक है और यहाँ पर मैं देख लेता हूं कौन कौन से कोशन आने वाले हैं विच्ट फॉलिंग करेक्ट मैच जो होता है ठीक है यह देख सकते हैं हम लोग यहाँ आप हम लोगों से पूछा गया कि पोस्ट एनल टेल किसमे होती है और वेंट्रल क्या लिख है इन्होंने कोशन ढंक से लिखा नहीं है चल उसको छोड़ा अभी टाइम वेस्ट कर रहा है मारा इस पर आते हैं विच अधा फॉलिंग देख क्लोरो क्यूराइन पिग्मेंट जो होता है तेखने को मिलता है अच्छा यह क्लोरो क्लोराइन जो पिग्मेंट है ठीक है अब है कि हम लोगों नहीं पड़ा बट सम्हाओ कभी-कभी ऐसे कोशन एक्जाम में आ सकते हैं और यहां पर देख सकते हैं हलांकि 2001 में आया है बट एक्जाम में आप लोगों को ना मतलब ऐसे कोशन देखने को मिलेंगे कम से कम 2-3 या मतलब 5 मान लो जो शायद आप लोगों को लगे किया यह तो NCRT में नहीं है ठीक है और इस pigment का जिक्र नहीं किया गया है यह जो chloro-crinoin pigment है हमारा यह anilida में देखने को मिलता है बट इसके बारे में कभी भी बात नहीं करी गई है यह देख सकते हैं respiratory pigment है green color का है ठीक है fluorescing red and dissolve करता है plasma of polycete worms ठीक है तो plasma में present होता है ओके चलिए function wise just as there are nephridia in earth form so as are in parotid glands in toad parotid glands हमारे slavery glands होते हैं statocyst जो होते हैं balancing के लिए होते हैं flame cells in liver fluke आपको पता है किस के लिए होते हैं और myo teams in fish so function wise nephridia जो होता है earth form में क्या करता है excretion करता है so अब इसमें से बता दीजे कि ऐसा कौन सा cell आप लोगों को दिख रहा है जो excretion में participate करता है ठीक है जल्दी से बताइए पचा एक और question कर लेते हैं उसके बाद फिर क्या करते है class को end करते हैं फटा-फट बताओ जल्दी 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 बताओ इसमें से कौन सा ऐसा cell है जो नेफरीडिया की तरह नेफरीडिया क्या करता है excretion करता है हाँ जी अब यह बहुत बढ़िया flame cells जो होते हैं तो अलसो पार्टिसपेट करते हैं किसके अंदर in excretion ठीक है the true cellum is the space lying between elementary canal and the body wall enclosed by layer true cellum किस किस के बीच में होता है जेको हमारी 3 germ layers होती है एक होता है ectoderm, mesoderm और endoderm so true cellum जो होता है हमारा it is basically the space between किस के बीच का space को हम लोग true cellum कहते हैं ठीक है यहाँ पे आपको बताना है ectoderm on both sides endoderm on one side and ectoderm on other side mesoderm on one side and ectoderm on other side or mesoderm on both sides so true cellum condition कौन सी होती है किस cellum को हम कहते है कि यह true cellum है हमारी 3 germ layer होती है ectoderm, mesoderm, endoderm ठीक है तो कौन से condition को हम true cellum कहते है जी हाँ Rhea Chaudhary ने से अंसर दिया है mesoderm on both sides so जब क्या कहते है mesoderm होता है दोनों sides पे तो उस condition को हम क्या कहते है उस space जो सराण होता हम कहते है true cellum ठीक है अच्छा, बाकी किके जो questions है मैं आप लोगों को कल continue करवा दूँगा and कल हम लोग class 12 बज़े रख रहे है ताकि at least क्या कहते है मैं 2 घंटे तक class ले सकूँ Wednesday है मैं 2-2 घंटे की class ले लूँगा ठीक है Saturday को थोड़ी लंबी और class कर लूँगा ताकि आप लोगों के जो chapters maximum possible हो सके वो हम लोग complete कर ले ठीक है थोड़ा सा मेरे को और class बगरा भी लेनी है तो मैं को हाँ पर जाना पड़ेगा थोड़ा में को भी लग रहे कि time हम कम दे पारें तो उसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि कल 12 बज़े आ जाऊ and please कल सारे के सारे याद रखना पर चला तुम लोगों को लगे कि एक बज़े class होगी धिमाग से उतर जाए तो आप alarm बगरा लगा लेना क्योंकि मैं 12 बज़े कल आ जाऊँगा marathon class एक बड़े decide कर लेंगे गितने बच्चे आ रहे हैं उससे सबसे मैं 3-4 घंटे ऐसी बढ़ा दूँगा कोई दिक्कत नहीं है Saturday को अपने कर लेंगे but please कल 12 बज़े कल आ मुगरा लगा लेना ओके चालो मुग और दूख करिंगे